Welcome friends, एक बार फिर से यहाँ पे आज इस वीडियो में हम बात करेंगे PFMS के बारे में। जी हाँ friends, public financial management system, तो इसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। नया जो अपडेट आया है, रिसेंटली जो एक अपडेट आया है यहाँ पे PFMS पे, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको ऑप्शंस जो मिलते हैं, नो योर पेमेंट्स का एक ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे इस पे एक अपडेट आया हुआ है जो आपको पता होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको इससे पहले सर्च वाला ऑप्शन आ रहा था, बट यहाँ पे send OTP on registered mobile number, तो यहाँ पे आपको कोई ओटीपी नहीं आ रहा है, तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं जा रहा है। तो आपको दिखा रहा है यहाँ पे मोबाइल नंबर आपके अकाउंट के साथ लिंक नहीं है, आपका मोबाइल नंबर चाहे लिंक्ड है या नहीं है, आपको यहाँ पे फिर भी दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पे इसके बारे में आज बात करेंगे कि आपको इसके रिगार्डिंग कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फॉलो करने होंगे, कि आपको अपना अकाउंट नंबर या आपको मोबाइल नंबर आपको चेंज करना है या कुछ और आपको करना है, यहाँ पे पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएंगे आज की इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस आपको मिले ऐसे रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले, क्योंकि फ्रेंड्स हम यहाँ पे ऐसे ही रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं।
ताकि
फ्रेंड्स चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो PFMS की ऑफिशियल साइट आपके सामने होगी, ऐसा कुछ इंटरफेस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टुडेज ट्रांजेक्शन, ठीक है, अभी भी काम चल रहा है, PFMS पे काम चल रहा है। यहाँ पे अमाउंट कितना दिया गया है, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे स्कीम्स, ये ओनली जो है आपकी एनएसपी नहीं है, बहुत सारे स्कीम्स जो होते हैं उनकी पेमेंट यहाँ पे दी जाती है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, ठीक है। तो नो योर पेमेंट्स पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप अपना बैंक टाइप करते हो, यहाँ पे बैंक नेम टाइप करेंगे, वही से ऑप्शन आएगा, उस पर जाके एक बार क्लिक करेंगे। तो उसके बाद सिंपली यहाँ पे अकाउंट नंबर पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो पेस्ट किया यहाँ पे अकाउंट नंबर, उसके बाद फिर से जो है अकाउंट नंबर पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे जो है आपको कैप्चा फिल करना होता है। अगर आपको लग रहा है ये समझ नहीं आ रहा है तो आप इसको चेंज भी कर सकते हो। तो कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे send OTP on mobile number, इस पे एक बार क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो registered mobile number not found with the account number, ठीक है। ये यहाँ पे किसको आ रहा है ऑप्शन आपको बता दूं, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसके रिगार्डिंग परेशान है, बहुत सारे इसके रिगार्डिंग परेशान है, चाहे आपकी एनएसपी स्कॉलरशिप हो और कोई स्कीम हो उसकी पेमेंट आप चेक करना चाहते हो। तो यहाँ पे पहले मैं आपको बता दूं ये एग्जैक्ट है क्या, और आपकी अगर फिर एनएसपी स्कॉलरशिप है, आपने एनएसपी में अप्लाई किया हुआ है, नेशनल स्कॉलरशिप में अप्लाई किया हुआ है, तो आपको क्या करना होगा तो वो भी यहाँ पे बताते हैं, तो आप वीडियो पे बने रहे। तो सबसे पहले ये जो अपडेट है ये किस लिए है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हर कोई हर किसी का अकाउंट नंबर लेके यहाँ पे चेक करता था, तो ये एक सिक्योर इन्होंने बनाया कि हर कोई चेक नहीं कर पाए, यानी कि आप आपका अकाउंट नंबर होगा, आपके मोबाइल नंबर पे मैसेज आएगा, तो इसलिए इन्होंने ये अपडेट किया हुआ है। तो अच्छा अपडेट है, बट यहाँ पे क्या है, ये अपडेट जो है रिसेंटली आया हुआ है, तो आपको पता होगा अभी कोविड की वजह से भी थोड़ा सा वर्क कम चल रहा है हर एक डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पे इस अपडेट को लेके जो भी यहाँ पे चेक करता है, चाहे उसका अकाउंट नंबर जो है मोबाइल नंबर से लिंक है या नहीं है। मैंने यहाँ पे टाइप जो अकाउंट नंबर किया है इसके अकाउंट नंबर पे भी लिंक है। फ्रेंड्स यहाँ पे कहने का ये मतलब है, यहाँ पे हर एक स्टूडेंट को ऐसा शो कर रहा है, ये आपके मोबाइल नंबर पे, ये आपके अकाउंट नंबर पे कोई इशू नहीं है, ये हर एक स्टूडेंट के साथ यहाँ पे ऐसा ही शो कर रहा है। तो ये टेक्निकल इशू है, ये रिसेंटली अपडेट किया हुआ है, तो ये टेक्निकल इशू है, इस पे काम चल रहा है। बट यहाँ पे ये जो है कुछ दिनों में ठीक हो जाए। आप यहाँ पे इजिली जो है आपके नंबर पे, मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, आप चेक कर सकते हो। बट अगर आपने एनएसपी में अप्लाई किया हुआ है, आप फिर भी चाहते हो अभी आपको पेमेंट कैसे चेक करनी है वो भी यहाँ पे बता देते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, बैक जाना है। आपको बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे ट्रैक एनएसपी पेमेंट्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी पेमेंट शो करेगी, तो यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं है। जब तक नो योर पेमेंट्स ठीक हो जाएगा तब तक आप ट्रैक एनएसपी पेमेंट्स पे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, आप वीडियो पे बने रहिए। तो सिंपली यहाँ पे हमने ट्रैक एनएसपी पे क्लिक किया, तो यहाँ पे सिंपली हम वैसे ही यहाँ पे बैंक नेम टाइप करेंगे। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, अकाउंट नंबर और आपकी आईडी, यानी कि आप अकाउंट नंबर से भी चेक कर सकते हैं या आपकी आईडी जो होगी एप्लीकेशन आईडी उससे भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम वही अकाउंट नंबर पेस्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते जो हमने पहले पेस्ट किया था जहाँ पे हमें इशू आ रहा था ओटीपी का, तो यहाँ पे वही चेक करके आपको दिखाएंगे। यहाँ पे आपको पेमेंट भी शो करके दिखाएंगे। तो सिंपली यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी पेमेंट यहाँ पे शो हो गई है। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे पूरी डिटेल्स यहाँ पे शो हो रही है। तो जिन्होंने यहाँ पे एनएसपी में अप्लाई किया हो वो जाके ऐसे चेक कर सकते हो। बाकी जो रहा है ये ओटीपी का मसला ये ठीक हो जाएगा, pfms इसको अपडेट कर दिया। अभी जो है टेक्निकल इशू है, अभी इस पे काम चल रहा है, तो ये ठीक हो जाएगा कुछ दिनों में, तो इसके रिगार्डिंग आपको पैनिक नहीं होना है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा, पसंद आया, वीडियो लाइक करना, अपने फ्रेंड्स का शेयर करना। हमारे चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना, और भी आपके मन में कोई डाउट्स है आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो, आपको और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this.